श्री गणेशाय नमः। भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको सकट चौथ के बारे में जानकारी दूँगा। आप सभी जानते हैं इस बार सकट चौथ पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है, महादुर्लभ सहयोग। इस बार भगवान शिव और भगवान गणेश दोनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। सबसे पहले जान लीजिए कि सकट चौथ का व्रत होता किस लिए। देखो, जिनके पहले से संतान है, पुत्र है, उनकी लंबी उम्र के लिए, उनकी लंबी उम्र के लिए तथा जिनको पुत्र प्राप्ति नहीं हुई है तो वो पुत्र प्राप्ति के लिए ये व्रत कर सकते हैं। इससे महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं और साथ ही भगवान गणेश जी हर प्रकार की मनोकामना पूरी करते हैं। तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए, जो मैं उपाय आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले एक लोटा जल लें, उसमें गंगा जल डालें और ग्यारह तिल डालें, ग्यारह ही गुड़ की डली डालें। इससे भगवान शिव का आपको अभिषेक करना है। इससे भगवान शिव का आपको अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए या तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाधीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् मंत्र का जाप करें। उसके बाद में भगवान को खीर का प्रसाद अर्पण करेंगे या तिल के लड्डू भगवान शिव को अर्पण कर दें। उसके बाद भगवान के सामने दीपक जलाएं। फिर जाएं गणेश जी के सामने, क्योंकि गणेश जी का दिन है तो दुर्वादल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हाथ में दुर्वादल दी हुई है, तो दुर्वादल भगवान जी को पहले पकड़ाएंगे। उसके बाद भगवान जी को टीका लगाएंगे और टीके रोली का लगाएं या चंदन का लगाएं। उसके बाद में तिल और गुड़ के मोदक भगवान को समर्पित करेंगे। भगवान के सामने चौमुखी दीपक जला देंगे, एक लोटा जल का भर के रखेंगे, उसमें तिल डालेंगे। अब भगवान के सामने बैठ करके ओम गंगणपति नमः मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा आप जाप करें। भगवान के हाथ में, सीधे हाथ में अपनी इच्छा बोल करके पीला धागा बांधे, ग्यारह गांठ लगा करके, और दूसरे दिन ये धागा खोल करके भगवान के हाथ से और अपने घर में संभाल करके रखिए। फिर देखना कितनी जल्दी मनोकामना पूरी होगी। धन प्राप्ति के लिए पीली कौड़ी और एक रुपया और सुपारी गणेश जी के सामने रखें। दूसरे दिन वह आप तिजोरी में रख दें। साथ ही भगवान गणेश जी के सामने नारियल, केले का फल, ये चीज़ें चढ़ाएं और चंद्रमा को अर्घ देने के बाद में ये चीज़ें खाएं आप, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला की परिक्रमा करें। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी है। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, इन राशियों का योग इस दिन बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है। मनोकामना सभी राशि वालों की पूरी होगी। सभी ये उपाय जरूर करें और जितना ज़्यादा हो सके ओम गंगणपति नमः मंत्र का जाप करना है। भगवान के सामने रखी हुई प्रसाद आपको जरूरी खानी है। फिर देखना आप कितने ज़्यादा लाभान्वित होते हैं। भगवान की कृपा से मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होगी। साथ ही अगर आग की जड़ आप लेके आते हैं, सफ़ेद आग जो होता है, भगवान गणेश जी के सामने चढ़ा दीजिए।
और फिर महिलाएँ अगर उसे बाँध, पुत्र प्राप्ति का योग बन जाता है। साथ ही अगर उसे गले में रख देते हैं तो पैसा बरसता है पूरे साल, धन बरसता है। ये छोटे छोटे से उपाय हैं, लेकिन इनका प्रभाव बहुत ही ज़्यादा है। और चौमुखी दीपक भगवान शिव और गणेश जी के सामने ज़रूर जलाना है। कथा एक बार, दो बार, चार बार, जितना हो सके उतना कथा ज़रूर श्रवण करनी है गणेश चतुर्थी की। सारे विघ्न दूर हो जाएँगे, सारी परेशानियाँ दूर हो जाएँगी और आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। श्री गणेशाय नमः।